सिंपल और टेस्टी Recipes के लिए बने रहें मेरे चैनल Aflatoon Zaika पर। सिर्फ जायका नहीं, जज्बात भी।
Welcome friends, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही मज़ेदार और बहुत आसानी से बनने वाली Egg biryani की रेसिपी। बहुत टेस्टी होती है, आप इसे बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं। तो चलिए बिस्मिल्लाह करते हैं और बनाना शुरू करते हैं। तो एग्स मैंने लिए हैं छः और उसे थोड़ा हार्ड बॉईल कर लिया है। अंडों को फॉर्क की मदद से हम प्रिक कर लेंगे ताकि मसाले इसमें अंदर तक जाएं। और साथ ही मैंने आलू भी बॉईल करके रखे हैं, तीन से चार बड़े साइज़ के आलू को बॉईल कर लेना है अंडों के साथ ही। अब अंडों को हम फ्राई कर लेंगे। तो एक पैन में मैंने एक टीस्पून ऑयल लिया है, थोड़ा सा नमक, थोड़ी हल्दी और थोड़ी कश्मीरी लाल मिर्च और बिल्कुल एक चुटकी बिरयानी का मसाला डालकर हम इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। तो इस तरह से अलट पलट कर हम अंडों को अच्छे से कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। जब अंडे फ्राई हो जाए तो उसे हम साइड में निकाल कर रख लेंगे और उसी पैन में हम आलू जो बड़े बड़े पीसेस में मैंने कट किया है वो डाल देंगे। जिस तरह हमने अंडे को फ्राई किया था ठीक उसी तरह से थोड़ा सा मिर्च, थोड़ा हल्दी, थोड़ा नमक और थोड़ा सा बिरयानी मसाला डालकर फ्राई कर लेंगे। आलू पे भी बहुत अच्छा सा कलर आ गया है। अब हम इसे साइड में कर लेंगे और एक बड़ा सा वेसल लेंगे जिसमें हमें बिरयानी बनानी है। तो दो टेबलस्पून मैंने इसमें ऑयल लिया है, थोड़ा घी भी मिक्स किया है। एक प्याज को हमें ब्राउन कर लेना है जो कि हम बाद में गार्निश के लिए यूज़ करेंगे। अब उसी ऑयल में हमें थोड़े खड़े मसाले डालने हैं, गरम मसाले। तो दो तेज़पत्ता, दो छोटा टुकड़ा दालचीनी का, तीन से चार छोटी इलायची और हाफ टी स्पून शाही ज़ीरा मैंने लिया है, वो हम ऑयल में डाल देंगे। जब ये खड़े मसाले क्रैकल हो जाएं तो हम इसमें ऐड करेंगे प्याज। ये तीन मीडियम साइज़ का प्याज है, मैंने बिल्कुल फाइन चॉप किया है इसे। प्याज को हमें ट्रांसलूसेंट होने तक फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, बिल्कुल पिंकिश सा कलर है तब तक। अब हम इसमें वन एंड हाफ टी स्पून लहसुन का पेस्ट और एक टीस्पून अदरक का पेस्ट डालेंगे। अदरक लहसुन को भी हम प्याज के साथ फ्राई कर लेंगे एक से दो मिनट, जब तक इसका कच्चा स्मेल ना चला जाए। अब हम इसमें ऐड करेंगे धनिया का powder one and half teaspoon. थोड़ा सा मैंने कूटा हुआ धनिया लिया है, आप चाहें तो पाउडर भी ले सकते हैं। कश्मीरी रेड चिली पाउडर एक टीस्पून। अब इसमें मैं शान का बिरयानी मसाला ऐड कर रही हूँ दो टेबलस्पून। आप कोई भी बिरयानी मसाला यूज़ कर सकते हैं, आप जिसे पसंद करते हैं। अगर बिरयानी मसाला ना हो तो आप गरम मसाला थोड़ा ज़्यादा करके यूज़ कर लें। इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर को स्लाइस में कटा हुआ डाल देंगे हम। हरी मिर्च साबुत स्लिट करके डालेंगे और नमक डालकर फ्राई करेंगे मसालों को अच्छे से। अच्छे से भूनना है हमें, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर भून लें मसालों को।
जब ऑयल सेपरेट होने लगे तो हम इसमें ऐड कर लेंगे एक कप दही, तीन से चार टेबल स्पून है। दही को अच्छे से फेंट कर ऐड करें और स्लो फ्लेम पर ऐड करें ताकि दही फटे नहीं। दही को भी अच्छे से भून लेंगे हम मसालों के साथ। मसालों के साथ दही भी भुना गया है, ऑयल सेपरेट होने लगा है। तो अब हम इसमें ऐड कर लेंगे एक टीस्पून गरम मसाला और एक टीस्पून काली मिर्च का पाउडर। अच्छे से इसे भी भून लेंगे। मसाला बहुत अच्छे तरीके से भुन गया है। अब हम इसमें पानी डालेंगे। तो आठ कप मैं पानी डाल रही हूँ क्योंकि मैंने चार कप चावल यूज़ किया है, तो उसके हिसाब से डबल पानी मैं यूज़ कर रही हूँ। अब इसमें हम थोड़ी सी फ्रेश धनिया के पत्ते, फ्रेश पुदीना और थोड़ी सी कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। दो स्टार एनिस में यूज़ कर रही हूँ चक्कर फूल, इससे बिरयानी का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। मिक्स करके हम इसे बॉयल आने तक कवर करके पकाएंगे। पानी में बॉयल आ गया है। अब हम इसमें चावल ऐड कर लेंगे। चावल मैंने सेला यूज़ किया है यहाँ पर, इससे बहुत अच्छे खिले खिले से चावल बनते हैं। और मैंने इसे आधा घंटे तक पहले भिगो कर रख दिया था। एक या आधा लेमन का जूस इसमें डाल देंगे हम ताकि चावल खिले खिले से बने। थोड़ा सा धनिया पत्ता, थोड़ा सा फ्रेश पुदीना के पत्ते डालकर इसे हम कवर करके पकाएंगे। थोड़ा पाँच मिनट हाई फ्लेम पर पका लेंगे, उसके बाद हम इसे लो फ्लेम पर पकाएंगे। बीच बीच में एक से दो बार ऊपर नीचे कर देंगे चावलों को ताकि इक्वली हर तरफ से पक सके। फिर कवर करके इसे पकने देंगे हम। लगभग अस्सी परसेंट चावल कुक हो गया है। इस टाइम पर हम इसमें आलू और अंडे जो हमने फ्राई करके रखे थे वो ऊपर से अरेंज कर देंगे। अभी इसमें थोड़ा पानी आपको दिख रहा है। इस टाइम पर अगर हम डाल देंगे अंडे तो इसमें भी फ्लेवर आ जाएंगे मसालों के। ऊपर से हम लेमन के स्लाइसेस डाल देंगे, थोड़ा सा धनिया, थोड़ा सा पुदीना, ब्राउन प्याज जो हमने करके रखा था वो थोड़ा डाल दें यहाँ पर। थोड़ा सा बिरयानी का मसाला स्प्रिंकल कर लेंगे यहाँ पर हम। फ्लेवर के लिए हम थोड़ा घी डाल देंगे ऊपर से, केवड़ा वाटर डाल दें। अब हम इसे कवर करके दम पर रख देंगे। दस से बारह मिनट इसे दम पर पकाइए स्लो फ्लेम पर। बिरयानी रेडी है। थोड़ा सा ऊपर नीचे कर लें, चेक कर लें आप राइस हो गया है कि नहीं। तो बहुत खुशबूदार और मज़ेदार सी बिरयानी रेडी है। फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे और लगभग दस से पंद्रह मिनट बिल्कुल अनडिस्टर्ब इसे रेस्ट करने देंगे। उसके बाद ही हम इसे सर्व करेंगे ताकि फ्लेवर सारे इन्हेंस हो सकें। बिरयानी को मैंने सर्व कर लिया है डिश में।
बहुत खिले खिले से मज़ेदार से चावल हुए हैं। तो बहुत ही यमी सी Egg biryani रेडी है। आप इसे अपने मेहमानों को सर्व करें, बच्चों को लंच बॉक्स में दें, घर में बनाएं, सबको बहुत पसंद आएगी इंशाल्लाह। ट्राई ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आपको कैसा लगा। डिश आउट करने के बाद अब इसे ब्राउन प्याज और हरी धनिया से गार्निश कर लें। टेस्ट में बहुत ही ज़बरदस्त होती है। होप आपको रेसिपी पसंद आई होगी। वीडियो को Please like करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन को हिट कर दें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह। अपना ख्याल रखें, मुझे दुआ में शामिल रखें। अल्लाह हाफिज़।